दोस्तों नमस्कार, आज बात हिमाचल प्रदेश पुलिस के राशन भत्ते की करेंगे। बात पड़ोसी राज्य उत्तराखंड पुलिस से भी तुलना करेंगे, लेकिन सबसे पहले एक किस्सा मुझे याद आता है। बीते दिनों की बात है जब मैं पांवटा साहिब से नाहन की तरफ किसी निजी बस में सफर कर रहा था। साथ में दो कांस्टेबल थे, एक कैदी था, शायद पेशी के लिए ले जाया गया था। मेरी बगल की सीट पे वो बैठे तो एक कैदी से मैंने कुछ वार्तालाप की, कुछ बातें की। सबसे पहले तो किराए का जब जिक्र हुआ तो बड़े शान से कैदी ने कहा कि किराया पीछे कटेगा और पुलिस कांस्टेबल किराया काटता है। कैदी से जब मेरी बात होती है, मैंने कहा कि कभी मजाकिया ढंग में मैंने कहा कि कभी भागने की कोशिश नहीं की, किस मामले पे आप अंदर गए? तो उन्होंने कहा कि मारपीट का मामला था, भागने की कोशिश नहीं की, क्या करूंगा भाग कर कहाँ जाऊंगा, दो दिन के अंदर पकड़ लेंगे और अंदर मजे हैं। मैंने कहा किस तरीके के मजे? उन्होंने कहा कि देखिए अंदर सब कुछ है, अच्छा खाना मिलता है, रज के खाना मिलता है, तमाम चीज़ें हैं, बाहर जाऊंगा फिर वही दिक्कतें, कमाना पड़ेगा, ऐसा करना पड़ेगा और ऊपर से पकड़ भी लेंगे। खैर, बताने का मकसद क्या था, कैदियों पर जब खर्च की बात आती है कि दिन पर कैदियों पर कितना खर्च होता है हिमाचल में, तो जिक्र आता है कि आप यकीन मानिए कि एक सौ चालीस रुपये प्रतिदिन खर्च होते हैं, सत्तर रुपये पुलिस के जवान को मिलते हैं। जब कैदी को वो पेशी के लिए ले जा रहा होता है तो उसे सत्तर रुपये डाइट के कैदी के लिए अलग से मिलते हैं, यानी कि बयालीस सौ रुपये के करीब खर्च होता है एक कैदी पर महीने का। लेकिन जब पुलिस का हम जिक्र करते हैं, वही पुलिस जो अपने अधिकारों को अपने हक के लिए आवाज नहीं उठा सकता है। बीते दिनों अगर उठाई थी तो सीएम जयराम ठाकुर ने दो टूक शब्दों में कह दिया था कि आइंदा से ऐसा ना हो। अब नौकरी किसे प्यारी नहीं है, आवाज नहीं उठा सकते तो उनके परिजनों ने आवाज उठाई। बिलासपुर में जगत प्रकाश नड्डा के काफिले को तो रोका, लेकिन उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद उनके परिजनों पर एफआईआर दर्ज कर दी गई। पुलिस के जवानों के राशन भत्ते का जब हम जिक्र करते हैं तो आप हैरान हो जाएंगे। जब हैरान आप होंगे तो इसलिए होंगे क्योंकि दो सौ दस रुपये मासिक, जिसे अगर हम दैनिक दिन में अगर प्रतिदिन के हिसाब से देखें तो सात रुपये प्रतिदिन के हिसाब से हिमाचल पुलिस के एक जवान को ऑल अगर हम देखें हिमाचल पुलिस के जवान को जब आप देखेंगे कि कितने पैसे प्रतिदिन के हिसाब से मिलते हैं all up to inspector rank तक, तो सात रुपये आप यकीन मानिए सात रुपये प्रतिदिन के हिसाब से मिलता है। हिमाचल पुलिस के जवानों को जब आप देखेंगे, हट्टे कट्टे जवान, छह से सात फुट की हाइट उनकी, और लगता है कि यहाँ हिमाचल के पुलिस के जवान है। क्यों? क्योंकि पहाड़ी खाना, पहाड़ी लोग अपने बेटे को उनके माता पिता अच्छा खाना देते हैं। और जब वही जवान पुलिस में सेवाएं देने जाते हैं, सरकार के हवाले इन द सेंस अगर उन्हें कर दिया जाता है, तो उनकी जो डाइट है उसका ध्यान कौन रखेगा? सरकार मूकदर्शक बनी हुई है। सरकार सिर्फ इतना कह रही है कि हम सोचेंगे, विचार करेंगे, लेकिन आप यकीन मानिए सात रुपए प्रतिदिन के हिसाब से आप कितना खाना खाएंगे? खाना छोड़िए, सात रुपए में चाय आपको नहीं मिलेगी। अगर आप सोलन मॉल रोड पर एक दुकान का जिक्र छोड़ दें जहां पर पांच रुपए में बीते कई समय से चाय मिलती है, बाकी जगह पर तो दस रुपए से कम चाय तक नहीं मिलती है। तो आप यकीन मानिए, और ये वही पुलिस के जवान है, हिमाचल के जवान है जो अपने घर में इकलौते कमाने वाले हैं। कई ऐसे जवान आप देख पाएंगे जो इकलौते हैं, जो फिर अपने भाई बहन के खर्चे को, पढ़ाई को, शादी को, बहन की शादी हो, भाई का खर्चा हो, घर घर का जो पालन पोषण है उन्हीं के खर्चे पर चलता है, उसी नौकरी से चलता है। लेकिन जब वो अपनी आवाज तक ना उठा पाए फिर आप क्या कहेंगे? खैर, जेल वार्डनों की जो बीते समय में भर्ती हुई, जेल में जो वार्डन लगे, युवा लगे, उनकी भी यही हालत है, उनकी तो इससे भी बदतर हालत है। एक सौ दस रुपये मासिक उन्हें मिल रहा है, यानी कि तीन रुपए प्रतिदिन। आप हंसिएगा जरूर, सोचिएगा जरूर, तीन रुपए प्रतिदिन जब उन्हें आप देंगे राशन भत्ते के नाम पर, तो इससे भद्दा मजाक और क्या हो सकता है। उधर उत्तराखंड पुलिस पड़ोसी राज्य है, वहां की पुलिस भी अपने जवानों पर इससे ज्यादा खर्च करती है। खर्च तो ये भी ज्यादा नहीं है, लेकिन हिमाचल से कई ज्यादा करती है। उत्तराखंड पुलिस को पंद्रह सौ रुपये मासिक मिलता है राशन भत्ते के रूप में, पचास रुपये दिन का आप हिसाब लगाइएगा। और वहां पर कैदियों को सौ रुपये की डाइट मिलती है, यानी कि पचास पचास रुपये की दिन में दो डाइट। तो आप यहीं से अंदाजा लगाइए कि किस तरीके के हालात, जब आवाज ना उठा पाए पुलिस के जवान अब शांत हो चुके हैं, क्योंकि अगर आवाज उठाएंगे, सीएम जयराम ठाकुर ने कहा है कि अगली बार से ऐसा ना हो। क्यों? क्योंकि डीजीपी संजय कुंडू भी नहीं कहेंगे, क्योंकि उनके दैनिक भत्ता, उनके भत्ते, यात्रा भत्ते ना जाने उन्हें क्या-क्या मिलता होगा। लेकिन विधायकों का जब हम जिक्र करते हैं और लेकर आपको हम चलेंगे दो हज़ार उन्नीस में, सीएम जयराम ठाकुर ने जब विधानसभा में जो है, जब इस बात का जिक्र किया कि हिमाचल में मंत्री और विधायकों का यात्रा भत्ता अब ढाई लाख से चार लाख रुपए सालाना हो जाएगा, तो फिर आप क्या कहेंगे? उनके भत्ते ना जाने, यात्रा भत्ते, पेंशन भत्ते क्या-क्या उन्हें मिलता है, उसका जब मैं आपको बताऊंगा तो आप सुनिएगा जरूर कि पूर्व में विधायक जो रहे हैं सवा लाख से बढ़ाकर उनका भी दो लाख किया गया सालाना यात्रा भत्ता। फिर चाहे वो अभी जो चुनकर चार विधायक आए हैं, अगली बार चाहे हार जाएं, जो उपचुनाव में विधायक जीते हैं वो अगली बार अगर हारते भी है तो उन्हें भी जिंदगी भर की पेंशन मिल जाएगी, मिल जाएगी। और जब मिल जाएगी तो उनकी पक्की नौकरी आप सिर्फ नौ महीने की समझिए, दस महीने की समझिए, और अगली बार चाहे हारे चाहे जीते उनकी पेंशन पक्की हो जाएगी। खैर, इसके अलावा प्रदेश के जो बाहर टैक्सी बिलों का भुगतान भी इसी राशि से किया जाएगा, जो हमारे माननीय जब जाएंगे। जब हम आकलन इसका करेंगे तो बड़े यात्री भत्ते से सरकारी खजाने पर दो करोड़ दस लाख रुपए का अतिरिक्त बोझ पड़ेगा। और जब पुलिस के डाइट, पुलिस के राशन भत्ते, उसको बढ़ाने का जब जिक्र होता है तो आर्थिक तंगी बीच में जरूर आ जाती है। लेकिन इस आर्थिक तंगी के बीच में कोरोना के इस दौर में आपने देखा कि सरकार ने अपने यात्रा भत्ते तो बढ़ाए, लेकिन कोरोना के इस दौर में जब पुलिस जवान ही आपको सड़क पर तैनात दिखे, आपने तस्वीरें देखी होगी फर्स्ट लॉकडाउन का अगर हम जिक्र करें, हिमाचल के चौराहों पर, सड़कों पर सिर्फ पुलिस के जवान आपको मिले होंगे और आज यही पुलिस के जवान अपने हक की आवाज तक नहीं उठा पा रहे हैं। हिमाचल में प्रत्येक माननीय को, प्रत्येक विधायक को मासिक दो लाख दस हजार रुपए सैलरी मिलती है, तो आप यकीन कीजिए जिसमें पचपन हजार बेसिक सैलरी, नब्बे हजार चुनाव क्षेत्र भत्ता, पांच हजार कंप्यूटर भत्ता, पंद्रह हजार टेलीफोन भत्ता, तीस हजार ऑफिस भत्ता, पंद्रह हजार डाटा एंट्री ऑपरेटर भत्ता मिलता है माननीयों को। और पुलिस के जवान अगर भ्रष्टाचार बढ़ता है, अगर गाड़ियां रोकी जाती है, कहीं पर लोगों को तंग किया जाता है सौ रुपए के लिए, पचास रुपए के लिए, दो सौ रुपए के लिए, फिर आप किसे जिम्मेवार ठहराएंगे? क्योंकि अगर आप राशन भत्ता भी आप सात रुपए दे रहे हैं तो आप यकीन मानिए कि कैसी कानून व्यवस्था आने वाले दिनों में या फिर अभी बन सकती है। ऐसे में जब आप पुलिस के जवानों को कहीं देखते हैं और आपके मुंह से कुछ निकलता है कि ये ठुल्ले हैं या फिर ये सिर्फ और सिर्फ लोगों को तंग करने के लिए यहाँ पर खड़े हैं, तो एक बार सोचिएगा जरूर कि ये वही पुलिस के जवान हैं जिन्होंने कोरोना के समय में भी अपने कर्तव्यों का निर्वहन किया और उन्हें सात रुपए दिन के हिसाब से राशन भत्ते के रूप में मिलते हैं। तो आप यकीन कीजिएगा कि आने वाले समय में क्या सरकार इस पर कुछ सोचेगी, और अगर नहीं सोचेगी तो सरकार सोचेगी भी क्यों? क्योंकि जब उनके अपने भत्तों को बढ़ाने का जिक्र हुआ तो किसी भी विधायक ने कोई सवाल नहीं उठाया, चाहे पक्ष हो या फिर विपक्ष हो। वीडियो से कोई शिकायत हो तो हमसे साझा करें, वीडियो अगर पसंद आए तो अपने अपनों से साझा करें, पुलिस के जवानों की आवाज़ को ज़रूर उठाएं। नमस्कार।